तो हेलो गाइस, आज हम देखने वाले हैं हायर ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव प्रॉब्लम देखेंगे, जिससे आपको वो कैसे सॉल्व करना है ये समझ में आ जाएगा। बहुत सारे प्रॉब्लम में छोटी छोटी स्टेप में हमें हायर ऑर्डर का प्रॉब्लम आ चुका है पार्शियल डेरिवेटिव का, जिसे हमने एक प्रॉब्लम की छोटी सी स्टेप समझ के सॉल्व किया था। पहले हायर ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव्स को लिख लेंगे। तो देखते हैं हमारे हायर ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव जिसमें के चार टाइप को चार वे में वो हो सकते हैं। हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे u और x, y को ही देख रहे हैं। Okay, u is a function of x, y, ऐसा हम कंसिडर कर रहे हैं सिर्फ। तो पहले हम ले रहे हैं कि डबा square u divided by डबा x स्क्वायर है, तो इसका ऑलरेडी हमने इस पे प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया है। वो कैसे आता है, डबा बाय डबा x in bracket डबा u by डबा x आ जाता है। नेक्स्ट नेक्स्ट हमें क्या दिया है, डबा square u divided by डबा y into डबा x। हम क्या करेंगे, लेफ्ट से होके राइट की ओर जाएंगे। तो लेफ्ट में क्या है, सबसे पहले देखो डबा का स्क्वायर है तो डबा पहले लिख लेंगे ऊपर। तो यहाँ पे नीचे कौन आएगा, लेफ्ट से होके जा रहे हैं तो पहले लेफ्ट साइड में कौन है, डबा y है, तो वैसे ही आ जाएगा। पहली टर्म कौन सी आएगी, डबा बाय डबा वाई आएंगे। जब भी आपको ऐसा प्रॉब्लम आए जिसमें आपको नीचे दो टर्म दिख रही है, ऐसे इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको लेफ्ट साइड से जाना है, जो भी लेफ्ट साइड की पहली टर्म है उसे लिखना है, आगे की टर्म को क्या करना है, डबा बाय जो भी टर्म होगी उसे उसके अंदर जो भी फंक्शन है, यू है, जो भी है उसके साथ लिख देना है। ओके, ऐसे ही हम यहाँ पे करें डबा बाय डबा वाई मल्टीप्लाई बाय, देखो डबा बाय डबा वाई के बाद कौन रहा हमारा, डबा एक्स रहा। डिनोमिनेटर की ओर देखिए आप, सिर्फ डबा एक्स रहा तो वो क्या आ जाएगा, डबा you by डबा एक्स आ जाएगा। तो नेक्स्ट थर्ड इसमें देख लेते हैं, यहाँ पे क्या है, पहले एक्स है फिर वाई है, डबा square u divided by डबा x multiply by डबा वाई। तो लेफ्ट साइड से होके जाते हैं तो ये क्या आ जाएगा, डबा बाय डबा एक्स आ जाएगा। देखो डबा एक्स का हो गया, उसके बाद क्या आएगा, डबा you by डबा वाई आ जाएगा। फोर्थ क्या है, डबा square u divided by डबा वाई स्क्वायर। ये तो इजी है, नीचे की जो टर्म है वो तो सेम आएगी। ओके, तो डबा बाय डबा वाई मल्टीप्लाई बाय डबा you by डबा वाई। ओके, तो इस पे एक प्रॉब्लम देख लेते हैं। U is equals to log of x square plus y square. हमें यहाँ पे प्रूव क्या करना है, डबा square u divided by डबा x multiply by डबा y is equals to डबा square u divided by डबा वाई इंटू डबा एक्स। तो देखो ये हमेशा इक्वल नहीं होता है, ऐसा आपको दिया है तो ये हमेशा इक्वल नहीं होता है, कुछ कुछ प्रॉब्लम के लिए इक्वल होता है। तो वैसा ही हमें यहाँ पे प्रूव करना है कि ये दोनों टर्म इक्वल है।
पर ये दोनों इक्वल नहीं होता है, ये कुछ कुछ प्रॉब्लम के लिए ही इक्वल में आता है। ओके, तो हम इसे प्रूव करेंगे। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं हमें प्रॉब्लम में गिवन में क्या दिख रहा है, u is equals to क्या है, log of x square plus y square. देखते ही पता चल रहा है right, u is a function of x comma y. हमें एग्जाम में बहुत जल्दी जल्दी हाथ चलाना होता है, ये हम वहाँ पे मैप करते नहीं बैठ सकते, u is a function of x comma y, ये हमें देखते ही पता चलना चाहिए। इस वजह से मैंने कुछ प्रॉब्लम के बाद ये लिखना छोड़ दिया, तो आपको ये मैप करना आना चाहिए। तो उसका क्या करेंगे, u को विथ रिस्पेक्ट टू x निकाल लेंगे, u को विथ रिस्पेक्ट टू y निकाल लेंगे। U का विथ रिस्पेक्ट टू x पहले निकालते हैं, log of x square plus y square, log x का डेरिवेटिव क्या आता है, वन अपॉन एक्स आता है, तो उसका भी वैसे ही लिखेंगे। पर यहाँ पे x है क्या, नहीं है, x square plus y square, तो वो टर्म वैसे ही लिखेंगे। पर ये x नहीं था, इस वजह से इसका डेरिवेटिव क्या होगा, मल्टीप्लाई में आ जाएगा, तो इसका डेबा बाय डेबा x bracket x square plus y square आ रहा है। एक्स स्क्वायर का with respect to x derivative क्या आता है, टू एक्स, और वाई स्क्वायर यहाँ पे क्या है, कांस्टेंट है, तो वो हो जाएगा जीरो। जब भी हमारी कांस्टेंट टर्म प्लस और माइनस में होती है तो उसका डेरिवेटिव क्या आता है, जीरो आता है। जब भी हमारी कांस्टेंट टर्म किसी के मल्टीप्लिकेशन और डिविडेशन में होती है तो हम उसकी टर्म को, उस कांस्टेंट टर्म को साइड में लिख लेते हैं, उसे हम ज़ीरो नहीं करते। ये आपको पता होना चाहिए। जितने ज़्यादा आप प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे ये कन्फ्यूजन भी आपकी दूर हो जाएंगी। मैंने हर बार हर पॉइंट पे ये चीज़ आपको बताई है। तो देखो वहाँ पे ऊपर क्या आ रहा है, टू एक्स आ रहा है, तो वो टू एक्स कैसे आया, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या आया, टू एक्स आया और वाई स्क्वायर का जीरो हो गया। टू एक्स डिवाइडेड बाई जो भी टर्म थी वो लिख ली, x square plus y square. तो यू का विथ रिस्पेक्ट टू वाई निकालेंगे, लॉग वाई का डेरिवेटिव क्या आएगा, वन अपॉन वाई आएगा, तो वैसे ही लिखेंगे हम। पर यहाँ पे वाई है क्या, वो नहीं है, x square plus y square है, तो वैसे ही लिखेंगे one upon x square plus y square multiply by with respect to y डेबा बाय डेबा वाई। ये वाई था क्या, नहीं था, ये x square plus y square था, तो उसका क्या करेंगे, विथ रिस्पेक्ट टू वाई वापस डेरिवेटिव लेंगे। क्यों, तो वो वाई नहीं था, सिर्फ वाई था क्या, नहीं था। तो एक्स स्क्वायर यहाँ पे क्या है, कांस्टेंट टर्म है, उसका डेरिवेटिव क्या होगा, जीरो होगा, प्लस वाई स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या आ जाएगा, with respect to y two y आ जाएगा। तो ऊपर देखो टू वाई आ गया, डिवाइडेड बाय जो भी हमारी टर्म थी उसे मैंने लिख लिया है। ओके, तो इसे इक्वेशन ए इक्वेशन बी करके लिख लिया है। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, एल एच एस को फाइंड करेंगे, फिर हम आर एच एस को फाइंड करेंगे और L H S is equals to R H S R ही के इसे मैप करेंगे। ओके, एल एच एस को मैंने लिख लिया है डेबा square u divided by डेबा x multiply by डेबा y is equals to, ये क्या आता है, हम क्या करेंगे, लेफ्ट साइड से होके जाएंगे। लेफ्ट साइड में टर्म क्या है, डेबा बाय डेबा एक्स से, तो देखो ऐसे ही लिखा मल्टीप्लाई बाय, तो कौन रहा, डेबा you bye डेबा वाई रह गए, उसे हमने लिख लिया। तो वैसे लिख लिया, तो डेबा you bye डेबा वाई की ऑलरेडी वैल्यू हमने निकाल दी है, फ्रॉम इक्वेशन बी हम उसकी वैल्यू वहाँ पे लिख लेंगे। तो यहाँ पे देखो विथ रिस्पेक्ट टू एक्स हो रहा है, तो जो भी न्यूमरेटर में वाई की टर्म है, कांस्टेंट टर्म है, उसे हम क्या करेंगे, बाहर निकाल देंगे। यहाँ पे क्या है, one upon x square plus y square का with respect to x partial derivative निकालेंगे तो वो क्या आ जाएगा, वन अपॉन एक्स का डेरिवेटिव क्या आता है, minus one upon x square आता है। तो वैसे ही इसका लिख लेंगे one upon in bracket x square plus y square का ब्रैकेट स्क्वायर। ये एक्स था क्या, नहीं था, ये क्या था, x square plus y square था, इस वजह से इसका ब्रैकेट स्क्वायर आ गया। पर ये एक्स नहीं था, इस वजह से इसका वापस डेरिवेटिव को मल्टीप्लाई कर देंगे तो इसका डेरिवेटिव क्या आ जाएगा, देखो एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या आएगा with respect to x, two x आ जाएगा। वाई स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या आएगा with respect to x, zero आएगा, क्योंकि वो कांस्टेंट टर्म है, उसका डायरेक्टली जीरो हो जाएगा। ओके, तो जो भी हमारा पहले की टर्म थी वो क्या थी, minus one upon x square plus y square, और वहाँ पे आगे क्या था, टू वाई था, वो मैंने एक साथ लिख ली है, मल्टीप्लाई बाय टू वाई जो भी हमारा डेरिवेटिव आ रहा था मल्टीप्लाई कर दिया two y into two x को, तो ये क्या आ जाएगा minus four x y divided by denominator की टर्म। तो ये आ गई हमारा एल एच एस। तो आर एच एस क्या आता है देख लेते हैं। आर एच एस में हमें क्या चाहिए, डेबा square u divided by डेबा वाई इंटू डेबा एक्स। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले क्या लिखेंगे, लेफ्ट साइड से होके जाएंगे तो डेबा बाय डेबा वाई आ जाएगा। ओके, पहले वाई है तो वाई आ जाएगा, फिर एक्स है तो डेबा you by डेबा एक्स आ जाएगा। ओके, तो इसका डेबा you by डेबा एक्स की वैल्यू हमारे पास ऑलरेडी है फ्रॉम इक्वेशन ए, हम उसकी वैल्यू वहाँ पे लिख लेंगे। टू एक्स यहाँ पे क्या है, कॉमन है, क्योंकि यहाँ पे विथ रिस्पेक्ट टू वाई हो रहा है तो टू एक्स को बाहर निकाल दिया। वन अपॉन वाई का डेरिवेटिव कैसे निकालते हैं हम, minus one upon y square निकाल, तो इसका भी वैसे ही आएगा, पर ये वाई था क्या, नहीं था, ये क्या था, x square plus y square था, तो उसका वैसे ही आ जाएगा minus one divided by x square plus y square bracket square multiply y. ये वाई था क्या, नहीं था, ये x square plus y square, x square plus y square का विथ रिस्पेक्ट टू वाई वापस डेरिवेटिव लेना पड़ेगा मल्टीप्लिकेशन में, क्योंकि वो सिर्फ वाई नहीं था। तो इसका डेरिवेटिव क्या आ जाता है, देखो एक्स स्क्वायर क्या है, कांस्टेंट है, वो हो गया जीरो, प्लस वाई स्क्वायर का क्या आ जाएगा with respect to y, two y आ जाएगा। जो भी आगे की टर्म थी वो हमने वैसे ही लिख ली, minus two x into two y, जो भी न्यूमरेटर की टर्म है उसे मल्टीप्लाई कर दिया तो वो आ गया minus four x y divided by x square plus y square bracket. L H S is equals to R H S है, देखो दोनों की वैल्यू एकदम सेम है, तो इक्वेशन वन और टू से ये प्रूव होता है कि L H S is equals to R H S है, और हेंस प्रूव इसके साथ ही हमारा थर्ड यूनिट कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट मैथमेटिक्स के वीडियो में हम फोर्थ यूनिट को स्टार्ट कर देंगे। अगर आपको मैं जो भी पढ़ा रही हूँ वो समझ में आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। Thank you.